नमस्कार, कोरोना इस समय हमारे देश में कहर बरपा रहा है, 90% से उपर रोगी इस समय होम केर पर है, होम केर पर लोगों में एक बहुत बड़ी उत्सुकता और घबरहट है लंग इन्वाल्मेंट की, कहीं मेरा लंग ना इन्वाल्व हो जाए, मुझे कैसे पता लगेगा, उसको रोकने के लिए मैं क्या कर सकता हूँ, उसको जानने के लिए मैं का कर सकता हूँ, कैसे पता लगेगा, और इसके लिए लोग तरह तरह की चीज़ें बलड टेस्स करवा रहे हैं, कोई CT स्कैन करवा रहे हैं, इधर से उधर भाग रहे हैं, औ कुछ बहुत ही बेसिक सी एक्सराइजेज बताऊंगा चेस्ट की एक्सराइजेज जो आपको जो शुरू के पीरियड में जैसा कि बताऊं कि कोविट के दो पार्ट्स हैं जो पहले पांच से तात दिन होते हैं इसमें प्राहे बुखार और बाकी सारे सिम्टम्स होते हैं और हो सकता है इस पीरियड में लंग इन्वाल्मेंट लेकिन बहुत रेर है मोस्टली जो लंग इन्वाल्मेंट है वो आठ दिन के आसपाश शो करता है और आठ से चौदा दिन का जो पीरियड होता है उस बीच में में मोस्टली लंग इन्वाल्मेंट मैनिफेस्ट करता है तो ये जो पहला हकता है जिसमें आप rest पे हैं, isolation में हैं, घर में हैं और खाली हैं, इस बीच में आप ये चंद बहुत ही simple, basic सी exercise अकेले या जो involved family members हैं उनके साथ कर सकते हैं, जिससे आपकी lung capacity बढ़ेगी, ये आपके oxygen की requirement होने के chances को कम करेगा, आपको lung अगर involvement होगा तो उसके बारे में पहले से warn करेगा और आपको जबर्दस्ति के test करने से रोकेगा, तो इसमें हम लंबा सांस खीच के रोकते हैं, जैसा कि मैं आपको दिखाऊंगा, इसको हम कहते है deep breathing and breath holding exercise, ये जो breath holding आप कितनी दे रोक पाते हैं, उसको हम breath holding time कहते हैं, जब आप पहली बार रोकेंगे तो वो हो सकता है, आप 8 second, 7 second, 10 second रोक पाएं, मेरी आप से ये निवेदन है कि आप लोग group activity करके इसको रोज 2-3 second से बढ़ाएं, मालीजे पहली बार आपने किया 8 second है, आपने का अच्छा मैं आज शाम को सोंगा तब जब मैं इसको 11 second कर लूँगा, अगले दिन आपने उसमें 3 seconds और किये, अगले दिन आपने 3 seconds और किये, करते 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 आप कोशिश करके इसको 20-25 seconds से उपर ले जा सकते हैं, मैं आपको बता दूँ कि जिस भी रोगी ने अप बढ़ा अच्छा मैसे जा रहा है कि सब कुछ ठीक है, सब कुछ ठीक है, सब कुछ ठीक है, क्योंकि अगर कुछ भी अंदर गड़बर होगा, तो ये टाइम बढ़ेगा नहीं, बढ़के बढ़के फिर घटने लगेगा, तो यह हमें लंग की केपैसिटी बढ़ाने में मद करता है, एक अगर कहीं भी कोई गड़बर होगी, तो जो आपका breath holding time बढ़ रहा होगा, वो बढ़ने की जगे कम होने लगेगा, तो ये हमें warning सूचना देता है दो, और मैं ये भी मानता हूँ कि ये आप अगर करते रहेंगे, तो आप लंग को इतना सुद्रड कर लेंगे, कि अगर वहाँ थोड़ा बहुत involvement होगा, तो उससे आपके oxygenation पे बिल्कुल फर्ग नहीं पड़ेगा, तो ये आपको 1000 तरह से आपको help करता है, एक और test है, जिसको हम कहते हैं 6 minute walk test, उसमें हम पहले oxygen, pulse oximeter लगाते हैं, अपना oxygen देखते हैं, और फिर 6 minute तक हम walk करते हैं, और उसके बाद फिर oxygen देखते हैं, तो rest पे हो सकता है, हमारा oxygen normal हो, लेकिन जब हम walk करते हैं, तो उसके बाद में हमारा oxygen गिर सकता है, तो ये भी एक बहुत early sign है, जो lung involvement, oxygen fall के रूप में manifest करने से पहले हमको बता देता है, कि हमारे lung involved होने वाले हैं, यानि कि आपने 6 minute walk test किया, आपका walk करने से पहले, walk करने के बाद, दोनो saturation 95 से उपर है, normal है, अगर lung involvement शुरू हुआ, तो आपका पहला sign होगा, कि आपका exercise के बाद वाला जो value है, वो 3-4% fall कर जाएगी, तो ये आपको एक पहली warning मिलेगी, कि अंदर कुछ हो रहा है, तो अगर आप group में, घर में breath holding practice करे अपना breath holding time 25 से उपर पहुचाएं, और उसको रोज धीरे धीरे बढ़ाते रहें, और उसको monitor करते रहें, और उसको बढ़िया रखें, और दूसरा 6-minute walk test में आपका fall नहीं होता, तो ये दो चीजें आपको indicate करती हैं, कि अंदर सब कुछ ठीक है, क्योंकि अगर कुछ भी ग करके अपने group के साथ दिखाऊंगा, और आप सब से निवेदन करूंगा कि घर में इसको करें, और CT scan की तरफ मात भागें, जब oxygen कम होता है, excessive खांसी होती है, या chest में कोई severe pain वगारा होता है, या post exercise आपका oxygen fall करता है, इनी चार situations में आपको CT scan कराना है, otherwise आप इन दो test को, इन अपने को घर में सुरक्षित रखें, और Corona से जल्दी से जल्दी recover करें, तो आए अब हम ये exercise करके देखते हैं, अगर आप अकेले हैं, तो ये आपको swim करना है, तो मैं एक solo ये activity करके दिखाऊंगा, और कई लोग हैं, तो इसको group में कर सकते हैं, उसके बाद मैं अपने team members के साथ आपको group activity भी दिखाऊंगा, तो मान लीजिए मैं अकेला हूँ या आप अकेले हैं, तो आपने बैठे, कंदे बिलकुल सीधे होने चाहिए, chest सीधी होनी चाहिए, हाथ अपने thighs पर रख लीजिए, और मूँ से सांस लेंगे, क्यों कई लोगों को नाक में कभी-कभी obstruction अपने लोगरा होता है, तो मूँ से बड़ा smoothly सांस जाती है, अब दिखे मैंने सांस निकाल दी, मूँ खोला, तो मैंने मुझ खोल के गेरी सांस खींची ती, खींची ती, खींची ती और पूरी खींची चला गया था, और खींच करके उसको रोक लिया था, मैंने जल्दी छोड़ दिया मैं तो 35 सेकिंड तक रोक सकता हूं जल्दी छोड़ा मैंने लेकिन आप उसको जितना रोक सकते हैं उसको रोकिये तो गहरा सांस खीचना और उसको रोकना ये जरूरी है अब में अपने जो मेरे कॉलीक्स हैं डॉक्टर हर्श और सिस्टर नेहा उनके साथ आपको यह ग्रूप एक्टिविटी करके दिखाता हूं तो आप लोग सिधे बैठ जाएए चेस्ट को बिल्कुल सीधा कर लीजिए और बिल्कुल हाथों को आगे अपना रिलाक्स पोजिशन में रख लीजिए और मैं 123 जब कहूंगा तो 3 के काउंट पे आप ल 123 और खीचे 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 बिल्कुल अब अपने को फ्रीज कर दीजे तीनों फ्रीज कर दीजे आप इमेजिन करिए कि यह जो अंदर इतनी हवा आपने भर ली है लंग्स के अंदर यह आपके लंग्स को हो रहे हैं oxygen आपके body में पहुच रही है और आप बिल्कुल ठीक हो रहे हैं अपने को ठीक होता हुआ महसूस करिए ठीक होता हुआ महसूस करिए और जितनी देर संभव हो इसको रोक के रखिए जो आपको लगे नहीं रोका जा सकता एक दो सेकेंड और रोकिएगा आपको जान लगानी है क्योंकि यह आपके लंगस की पावर को बढ़ा रहा है आपकी ब्रेथ होल्डिंग बढ़ा रहा है आपके लंगस का पिरिफल पार्ट को ऊप्न UP करके total Lung available for oxygen exchange आपका बढ़ा रहा है रोक के रखिए रोक के रखिए बिलकुल रोक के रखिए जो लोग आप परिवार में देखे नोन प तो दूसरों को encourage करेगा, अरे भाईया, अरे भावी, चलो देखो, मेरे साथ करो, मैं और बढ़ाओ, एक दूसरे को encourage करके, इस breath holding time को बढ़ाने की कोशिश करिए, यह एक अच्छी group activity है, यह आपके lungs को healthy कर रही है, यह आपको और अच्छा बनेगी, तो देखिए, प्रिणा मैं शायद 2-3 second पहले रोक दिया, डॉक्टर हर शोट शिस्ट नेहा ने उससे ज्यादा इसको रोका, तो एक दूसरे को आप encourage करेंगे, तो आप एक दूसरे का breath holding time और ज्यादा बढ़ाते रहेंगे, आप realize करेंगे, कि यह एक really good breath holding, breath deep breath taking और breath holding के बार, हाप एकदम exhaust से हो ज देर तक रोक लिया, तो वो wonderful है, आपके lungs को उसने peripheral parts को open up कर दिया, घंटे में एक बार और हो सके तो दो बार ये करिए, लेकिन हर subsequent घंटे में पिछले घंटे के मुकाबले एक आज second बढ़ाईए, बढ़ाईए, दीर दीर बढ़ाईए और किसी तरह से कोशिश करके इसको 20 25 से के बाहर ले जाए, वो हमारा green zone है, जिसका 20-25 से उपर breath holding time है, उसके lungs को perfect है, अब हम आपको 6 minute walk test करके दिखाते हैं, सिस्टर नेहा आपको ये demonstrate करेंगी, इन्होंने pulse oximeter लगाया हुआ है, देखिए ये इसमें reading इनकी अभी saturation 97 दिखा रहा है, अब हम इस probe को निकाल के र walk करेंगी, आपको भागना नहीं है, आपको एक normal speed पे 6 minutes तक लगाता walk करना है, walk करना शुरू करिए, थोड़ा तेज चले, चलते रहें, continuous रूपना नहीं है, 6 minutes तक continuous walk करना है, अब हम इस वीडियो को यहीं रोक रहे हैं, ये walk करती रहेंगी, हम 6 minutes पूरा होने पर फिर आपको दिखाएंगे, देखेंगे, इन्होंने 6 minutes का पूरा walk कर लिया है, अब हम इसको on करके फिर से लगाते हैं, और देखते हैं कि अब इनका saturation क्या है, इधर दिखाएगा, देखेंगे, इनकी sas फूल रही है, आप देखेंगे, इनकी sas फूल रही है, क्योंकि इन् का 98 हो गया तो कोई fall saturation में नहीं हुआ, अगर आपका lung involvement शुरू होगा तो 3-4% का fall शुरू होता है, वो पहला warning signal होता है कि आपके lung का involvement हो रहा है, तो अगर आपके walking करने पे कोई भी fall saturation में नहीं है, इसका मतलब आपके lungs बिलकुल ठीक है, तो हमने इस वीडियो में deep breathing करके अपना breath holding time धीरे धीरे बढ़ाना और six minute walk टेस्ट करके अपने lungs की condition को चेक करते रहना, इन दोनों चीजों को आपको अच्छी तरह से दिखा दिया है, एक सलाज जरूर देना चाहूंगा, कि अगर आपका पहले 5-6-7-8 दिन में breath holding time धीरे धी और 7-8 दिन या उससे पहले या उसके बाद में अचानक वो कम हो जाता होने लगता है, या six minute walk टेस्ट पे आपका saturation 3-4% या उससे ज्यादा गिरने लगता है, तो ये दोनों की early warning signs हैं कि आपके lungs में कुछ न कुछ involvement शुरू हो गया है, और ऐसी सूरत में तुरंथ आपको अ आप self proning का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसको हमने पहले ही एक वीडियो में दर्शाया हुआ है और उस वीडियो का link इस वीडियो के end में हमने दिया भी हुआ है